तो देखो प्यारे बच्चों, ये एक अच्छा सा सवाल है। इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड वो रिस्ट्रिक्टेड है आर रीजन में, स्मॉल आर रीजन में मैग्नेटिक फील्ड रिस्ट्रिक्टेड है। This is the small r region जिसमें मैग्नेटिक फील्ड रिस्ट्रिक्टेड है, this is small r. Magnetic field changes with the time, मतलब ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो टाइम के रिस्पेक्ट में बदल रही है। और यहाँ पे दो लूप है, दो लूप फर्स्ट है, आ, आ, समझ रहे ना, लूप ये ये जो लूप है, दिस इज द लूप जिसकी रेडियस आर है, वो लूप फर्स्ट है। और यहाँ से and enclose the region R and loop two of radius R outside the region of magnetic field. और ये जो लो, वो ये जो लूप है वो लूप टू है जो कि इससे मैग्नेटिक फील्ड से दूर दूर तक नाता रिश्ता नहीं है। तो ईएमएफ जनरेटेड इन सब में क्या होगा, देखो सिंपल सा, अगर कोई एरिया है, ये एरिया है अपना, और यहाँ पे इस एरिया से मैग्नेटिक फील्ड एसोसिएटेड है, तो इससे फ्लक्स मैं लिखूंगा B multiplied by area cos theta, ठीक ना। तो इस एरिया से, ये जो एरिया है इससे कितना फ्लक्स जुड़ा हुआ है, ये बी है, ये बी फ्लक्स है, फ्लक्स फाई, और बी इस रीजन में कितनी मैग्नेटिक फील्ड है इस रीजन में, ये स्क्वायर एरिया से वो बी है, ठीक है ना, और ये एरिया ऑफ स्क्वायर है। बात समझ में आया कुछ? तो अगर इतनी सी बात समझ में आ रही है तो अगर मैं लूप फर्स्ट, जो लूप है, ये वाली जो लूप है लूप फर्स्ट, तो लूप फर्स्ट को अगर मैं देखता हूँ तो लूप फर्स्ट में अगर मैं फैराडे लॉ लगाऊँ तो नंबर ऑफ टर्न्स यहाँ से वन है minus number of turns N, और ये d phi over d t अगर मैं लगाता हूँ तो नंबर ऑफ टर्न्स तो यहाँ वन हो गया, ठीक है, और d phi over d t मतलब इस लूप से, इस पूरे लूप वन से, लूप वन का फ्लक्स, तो लूप वन का जो फ्लक्स है, तो लूप वन का फ्लक्स, अगर लूप वन का flux magnetic field associated with loop first और एरिया ऑफ लूप फर्स्ट, ये वाला बात समझ में आ रहा है, एरिया ऑफ लूप फर्स्ट। तो अगर मैं यहाँ तो इस पूरे लूप में तुम देखोगे, इस पूरे लूप में तो मैग्नेटिक फील्ड है नहीं, तो अगर पूरे लूप में मैग्नेटिक फील्ड है नहीं तो पूरे लूप की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आएगी नहीं, तो अगर होती तो पूरे लूप का एरिया आता, लेकिन जो मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ कन्फाइंड है इस रीजन में दिया हुआ, लूप वन से इस रीजन में दिया हुआ, ये जो रीजन है स्मॉल आर, इसमें मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये जो बी ए है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड उसी का एरिया आएगा, तो minus d over d t और मैग्नेटिक फील्ड बी यहाँ पे जिस रीजन में मैग्नेटिक फील्ड है और ये एरिया पाई आर स्क्वायर, मतलब माइनस यहाँ से d B over d t और यहाँ से पाई आर स्क्वायर जो कि यहाँ से बाहर भी ले लो, तो लूप फर्स्ट में जो है वो minus pi r square d B over d t is the Introduce EMF in the loop first, ठीक है ना। बहुत डिटेल और बहुत बारीकी से समझा रहा हूँ, तो ये आप, आप समझ में आ गया होगा। और लूप टू में अगर बात करोगे, लूप टू में तो ये वाला लॉ लगाओगे तो minus N D phi over D T, अगर लूप टू के लगाते हो तो minus number of turns one है और डी ओवर डी टी, और यहाँ से magnetic field और एरिया है। सिंस लूप टू में जो magnetic field है उसकी वैल्यू ज़ीरो है तो इंट्रोड्यूस ई एम एफ जो आ जाएगा, बी ज़ीरो रखोगे तो इंट्रोड्यूस ई एम एफ ज़ीरो, मतलब अपना डी ऑप्शन सही आ जाता है, बाकी सब यहाँ से गलत है, ठीक है ना। Thank you.